जो पार्टी अपना दो वर्ष तक अध्यक्ष न चुन पाए, जिस पार्टी के सांसर अपनी सरकार के बिल भाड़ दे, जो पार्टी सदन ना चलने दे, जो सड़क पर भी कोई करने से शरम मैसूस करे, वैसा काम सदन में करे, तो आप समझ सकते हैं कि लोग तंतर को कितना शरम सार करने का काम किया जा रहा है, जेश की जनता ने जिन्हें सांसर बना कर भेजा है, अपने मुद्दे उठाने के लिए, वो चर्चा में भाग ना लेकर, चीर फाड करने तक आए हैं, पाईले फैंकने तक आए हैं, क्रोड़ो रुपे सदन के चलने के उपर खर्च किये जाते हैं, और जब चर्चा होती ह तो उसमें भाग ना लेना हूँ, यह अपने आपने दिखाता है कि क्या कर रहा है, बल जो हुआ, वो एक के बाद दूसरी घटना शरमसार करने वाली है, पहले मंतरी जी का अभ्यान फाड देना हैं और फिर कल टेबल पर चड़कर, फीट के उपर, यानि कि राज्यसभा के अजयक्ष की चेर के उपर वो फाइल फैंक देना, अपने आपने शरमसार करने वाली है, और कोई इसमें गरब मैसूस करता है, तो मुझे कही बार लगता है, जैसा 26 जनवरी को हुआ, जहां एक और उससे शरमसार हुए, वहीं पर इस तरह की घटनाओं को बार-बार कही न बाना न भूलिये